नमस्कार, आप देख रहे हैं TheHdNews और मैं हूं आपके साथ शालिनी सिंह। आज Ram Navmi है। आज पूरे देश में भगवान श्री राम की अर्चना में लोग जुटे हुए हैं। ऐसे में भगवान श्री राम की अर्चना में लोग काफ़ी उत्साह में देखने को मिल रहे हैं। अगर bihar की राजधानी patna की बात करें तो bihar की राजधानी patna भी काफ़ी अच्छे से सज चुका है। हर रोड, हर जगह पे काफ़ी लाइट से लाइट से सजाया गया है। और मंदिरों की बात करें तो मंदिर में रंग बिरंगे फूलों से और लाइट से काफ़ी सुंदर सा नज़ारा देखने को मिल रहा है। इसी बीच हम आपके पास एक तस्वीर लेकर आए हैं जो कि patna सिटी के जल्ला वाले मंदिर यानी हनुमान मंदिर का है, जहां सुबह से ही भक्तों की लाइन लगी हुई है। मंदिर की कपाट सुबह तीन बजे ही खोल दिया गया था, जहां मंदिर में भक्त अपने अपने हाथों में पूजा की थाल लिए भगवान श्री राम के चरणों में पूजा करने के लिए अपनी बारी का इंतजार कर रहे हैं। हालांकि इस दौरान मंदिर परिसर में जय श्री राम के उद्घोष भी होते रहे। patna सिटी के जल्ला हनुमान मंदिर को Ram Navmi के मौके पर खूबसूरत रोशनी और रंग बिरंगे फूलों से भव्य रूप से सजाया गया। Ram Navmi पर्व के अवसर पर दर्शन करने आने वाले श्रद्धालुओं के लिए यहाँ पूर्व से ही पूरी व्यवस्था की गई है। Ram Navmi पर्व के अवसर पर दर्शन करने वाले श्रद्धालुओं के लिए यहाँ पहले से ही पूरी व्यवस्था की गई है। उन्होंने बताया कि पूरे मंदिर परिसर को रंग बिरंगी रोशनी और फूलों से सजाया गया है। सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए मंदिर परिसर के बाहरी और भीतरी दीवारों पर चालीस से अधिक सीसीटीवी कैमरा लगाए गए हैं। इसके अलावा मंदिर परिसर के बाहर और भीतर बैरिकेडिंग की व्यवस्था की गई है। इससे श्रद्धालुओं को मंदिर में दर्शन के लिए किसी तरह परेशानियों का सामना ना करना पड़े। कड़ी धूप को ध्यान में रखते हुए मंदिर परिसर में स्वास्थ्य केंद्र की व्यवस्था की गई है। किसी भी विकट परिस्थिति से निपटने के लिए अग्निशमन दस्ते की भी व्यवस्था की गई है। bihar की राजधानी patna के सारे मंदिरों में काफ़ी भव्य तरीके से तैयारियां किया गया है और लाइट से काफ़ी सुंदर दिखाया जा रहा है। TheHdNews की तरफ से आप सभी को Ram Navmi की हार्दिक शुभकामनाएं।